फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ब्लीडिंग पाइल्स या खूनी बवासीर के अंदर होने वाली ब्लीडिंग को हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आपको गुदा द्वार या मलद्वार के द्वारा बार बार खून गिरने की शिकायत या खून आने की शिकायत होती है, तब आप उसको घरेलू तौर तरीकों से कैसे मैनेज कर सकते हैं। साथ में हम जानकारी देंगे कि होम्योपैथी के अंदर ऐसी कौन सी दवाइयां हैं जो आपकी होने वाली ब्लीडिंग को मैनेज कर सकती हैं। तो इन्हीं तमाम जानकारियों के साथ मैं हूं डॉक्टर रामदेव लमोरिया, एक होम्योपैथी कंसल्टेंट, और आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल paras homeopathy में। दोस्तों, piles की शिकायत, जिसमें दो तरीके के piles मुख्यतः होते हैं, इंटरनल piles और एक्सटर्नल piles. इंटरनल piles का मतलब गुदा द्वार के अंदर ही रहते हैं, जिसका हमें कई बार पता भी नहीं चलता, और बाहर की जो piles होते हैं जिसको एक्सटर्नल piles या बादी बवासीर भी बोलते हैं। तो आज हम बात करने जा रहे हैं कि खूनी बवासीर, जिसके नाम से ही जाहिर है कि उसके द्वारा ब्लीडिंग की शिकायत होती है। तो खूनी बवासीर के अंदर दोस्तों हमारी जो नलियां होती हैं, खून की जो शिराएँ होती हैं, वो फूल के कई बार जब हम स्टूल पास करने जाते हैं या हमारी स्टूल जो है वो हार्ड होती है, तो उसकी रगड़ की वजह से वो जो नलियां होती हैं वो फूली हुई होती हैं, वो बर्स्ट होकर ब्लीडिंग करना स्टार्ट कर देती हैं। तो कई बार तो हमें पता भी नहीं चल पाता कि हमारे लेटरिन के रास्ते में ब्लड गिर रहा है। कई बार जब ज़्यादा ब्लड गिरता है, हमें कमज़ोरी महसूस होती है, तब हमारा ध्यान जाता है कि कहीं हमारे खून के जो लेटरिन के रास्ते में ब्लड तो नहीं आ रहा है। कई बार ये जो शिकायत होती है, ब्लीडिंग की शिकायत रह रह के होती रहती है, उसकी वजह से हमें कमज़ोरी का एहसास आने लग जाता है। कई बार हम स्टूल पास करके आते हैं, बहुत ज़्यादा ब्लड लॉस होता है तो चक्कर जैसे एहसास होते हैं, कई बार चक्कर भी आ जाते हैं, थकान सी महसूस होती है, कमज़ोरी महसूस होती है। तब हमारा ध्यान जाता है कि कहीं ब्लड आपके बॉडी से ज़्यादा लॉस हो चुका है या आप एनीमिक तो नहीं हो चुके हैं। अगर दोस्तों आपको भी ऐसी समस्या है तो इसमें ध्यान देने की आवश्यकता है कि आप, आप अगर डॉक्टर के पास नहीं जा पाते हैं या डॉक्टर से परामर्श नहीं ले पाते हैं किसी कारणवश, तो आप इसको घरेलू तौर तरीकों से भी मैनेज कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं उन तौर तरीकों के बारे में कि हर घर के अंदर कहीं ना कहीं आपको फिटकरी ज़रूर मिल जाएगी। उस फिटकरी का छोटा सा एक टुकड़ा लेके आप पानी के अंदर उसको उबालिए, तीन से चार, चार लीटर या पाँच लीटर पानी के अंदर उसको अच्छी तरीके से उबालिए। उस उबाले हुए पानी को ठंडा करके उसके अंदर दस से पंद्रह मिनट आप सिट्स बहुत उसके अंदर बैठें, गुनगुने पानी में बैठें, उससे आपको तुरंत राहत मिलने लग जाएगी आपकी ब्लीडिंग के अंदर। दूसरा तरीका होता है दोस्तों, आप वहाँ पर ठंडा सेक कर सकते हैं, आप बर्फ़ का सेक कर सकते हैं, ठंडे पानी के अंदर बैठ सकते हैं, ठंडे पानी की पट्टियों के द्वारा आप सेक कर सकते हैं। तो ये जो सेक होता है ये आप ज़्यादा ठंडे पानी से या ज़्यादा बर्फ़ के कंटिन्यू लगातार पंद्रह से बीस मिनट से ज़्यादा नहीं करें, क्योंकि इसमें आपको दिक्कत हो सकती है। तीसरी चीज़ें होती है दोस्तों, अगर आपको कंटिन्यू ये शिकायत है तो आप अगर आपके नज़दीक के अंदर होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर है, वहाँ से हेमामेलिस ऑइंटमेंट ला के उसको अप्लाई कर सकते हैं लोकल वाली जगह के ऊपर या इंटरनल जो piles हैं आपके वहाँ पर, जिससे आपकी ब्लीडिंग तुरंत आपकी स्टॉप हो जाती है। इसके अलावा दोस्तों आपको खान पान में विशेष तौर से सावधानी बरतनी चाहिए कि आपको जंक फूड है, फास्ट फूड है, कोई भी प्रोसेस फूड होता है, बेकरी आइटम्स होते हैं, उनको आप अवॉइड करने की कोशिश करें। स्पाइस या तली भुनी चीज़ें को बिल्कुल अवॉइड करें। नशा पता कर रहे हैं उसको भी आप अवॉइड करने की कोशिश करें, जिससे आपको पेट में शिकायतें हो रही हो।
कई बार हम क्या आते खाने में सावधानियां नहीं रखते हैं, ज़्यादा खाना खा लेते हैं या बिल्कुल टाइम से खाना नहीं खाते हैं, तो भी आपको पेट के अंदर समस्या हो कि ये शिकायतें हो सकती है। अपनी बॉडी को हाइड्रेट रखने की कोशिश करें, जितना थोड़ा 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 बार बार पानी पीते रहें, लिक्विड डाइट लें। जितनी लिक्विड डाइट आप लेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। जब आपको ब्लीडिंग की समस्या ज़्यादा हो रही हो तब आप बिल्कुल लिक्विड डाइट पे आ जाइएगा। हार्ड सॉलिड फूड का इस्तेमाल नहीं करें जो आपको पचने में दिक्कत करता हो। आप फाइबर वाली डाइट का ज़्यादा इस्तेमाल करें। कंटिन्यू आप लॉन्ग सिटिंग नहीं करें या बहुत ज़्यादा वजन वाली चीज़ों को नहीं उठाएं, बहुत ज़्यादा वहाँ पर जोर नहीं पड़ना चाहिए, उससे भी आपको ब्लीडिंग की शिकायत हो सकती है। तो इन चीज़ों का साथ ध्यान रखें, साथ में फिजिकल एक्टिविटी आप ज़रूर करें जिससे आपका डाइजेशन अच्छा रहे, क्योंकि जो लास्टली या बेसिकली जो कारण होता है piles का वो होता है हमारा डाइजेशन। तो आप डाइजेशन को अच्छी तरीके से डाइट के थ्रू या किसी ट्रीटमेंट के थ्रू आपको बेहतर रखते हैं तो आपकी piles की समस्या के अंदर बहुत जल्दी राहत मिलती है। या अगर आपको बहुत लंबे समय से समस्या है तो आप नज़दीकी डॉक्टर से परामर्श करके अपने डाइजेशन का ट्रीटमेंट करवा सकते हैं, उससे आपको परमानेंटली इस चीज़ से राहत मिल जाएगी। अब दोस्तों अगर आपको इन समस जो घरेलू तौर तरीकों से रिलीफ नहीं मिल पा रहा है तो आप होम्योपैथिक दवाओं का इस्तेमाल कर सकते हैं। होम्योपैथिक दवाइयाँ आपकी बॉडी पे कोई साइड इफेक्ट नहीं करेंगी, आपके होने वाली ब्लीडिंग को इंस्टेंटली रोक सकती हैं और इसको आप कंटिन्यू भी कुछ समय के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे चलिए बात करते हैं कौन कौन सी मेडिसिन इसमें यूज़ की जाती है। तो सबसे टॉप लीडिंग मेडिसिन में दोस्तों hamamelis mother tincture. Hamamelis mother tincture form को 15 से 20 बूंद आधा कप पानी में दिन में 4 से 5 बार आप इस्तेमाल कर सकते हैं एज पर रिक्वायरमेंट। इसमें जो ब्लीडिंग होती है दोस्तों वो आपकी थोड़ी सी डार्क कलर की ब्लीडिंग ब्लीडिंग होती है और वहाँ पर आपको बिल्कुल यूँ ऐसा लगता है कि दर्द का एहसास होता है, वहाँ पर डिस्कम्फर्ट आपको महसूस होता है। कई बार पल्सेटिंग पेन, ये चुभने वाला कर, रह रह के दर्द, इस तरीके का दर्द भी एहसास हो सकता है। तब आप हेमामेलिस मदर टिंचर का इस्तेमाल कर सकते हैं। सेकेंड नंबर की मेडिसिन है दोस्तों ब्लूमिया ओडोरेटा। ब्लूमिया ओडोरेटा के अंदर आपको किसी तरीके की कोई हार्ड स्टूल नहीं लगती, लूज मोशन या डिसेंट्री के साथ में भी आपको ब्लीडिंग की शिकायत रहती है, तब आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसकी भी मदर टिंचर फॉर्म को 15 से 20 बूंद एज पर रिक्वायरमेंट यूज किया जा सकता है। थर्ड नंबर की मेडिसिन है दोस्तों इरिजिरोन कैंडिडेंसिस। इरिजिरोन कैंडिडेंसिस उन केसेज में ज़्यादा अच्छा रोल करती है जहां पर आपको फ्रेश ब्लड या रेड ब्लड आ रहा हो, उसके अंदर बहुत अच्छा वर्क करती है। इसकी भी सेम ही डोज 15 से 20 बूंद मदर टिंचर फॉर्म के अंदर यूज़ कर सकते हैं। फोर्थ नंबर की मेडिसिन है दोस्तों मिलीफोलियम। मिलीफोलियम आप किसी भी तरीके की होने वाली ब्लीडिंग को बहुत तुरंत राहत देने में मदद करती है। इसकी भी 15 से 20 बूंद मदर टिंचर फॉर्म को आप यूज़ कर सकते हैं। एक मेडिसिन और डिस्कस करना चाहूँगा वो दोस्तों फॉस्फोरस 30 पावर। फॉस्फोरस उन केसेज के लिए बेहतर यूज आती है जिनके अंदर हो सकता है कॉन्स्टिपेशन हो, हो सकता है लूज मोशन की शिकायत हो, लेकिन आपको स्टूल पास करने के बाद कमजोरी का अगर एहसास होता है या थकान का एहसास होता है तब उसके लिए बेस्ट मेडिसिन है फॉस्फोरस, जिसको भी आप फ्रीक्वेंटली डोजेज के अंदर यूज़ कर सकते हैं। जीप पे दो दो बूंद दिन में 3 या 4 बार 5 बार आप यूज़ कर सकते हैं, बहुत जल्दी आपको राहत देगी।
इसके अलावा होम्योपैथी के अंदर बहुत सारी दवाइयां हैं जो ब्लीडिंग piles या आपकी गुदाद्वार या मलद्वार के होने वाली ब्लीडिंग के अंदर राहत देती है। तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से परामर्श करके भी ट्रीटमेंट ले सकते हैं, या अगर आपको हमारे से परामर्श करना है तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर के द्वारा अपॉइंटमेंट लेके कंसल्ट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर हमारी ये जानकारी आपको अच्छी लगती है तो इनको लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। नई जानकारी और नई वीडियो के साथ मिलते हैं। धन्यवाद दोस्तों।